नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Realme Narzo thirty A versus Xiaomi Poco C three का फुल डेप्थ comparison करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Narzo thirty A में छह पॉइंट चार आठ इंच जबकि Poco C three में छह पॉइंट चार नौ इंच की लेंथ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। विड्थ की बात करें तो Narzo thirty A में दो पॉइंट नौ नौ इंच जबकि Poco C three में तीन पॉइंट ज़ीरो तीन इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो Narzo thirty A में ज़ीरो पॉइंट तीन नौ इंच जबकि Poco C three में ज़ीरो पॉइंट तीन पाँच इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Narzo thirty A में दो सौ सात ग्राम्स जबकि Poco C three में एक सौ चौरानवे ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही I P S L C D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो Narzo thirty A में छह पॉइंट पाँच इंचेस जबकि Poco C three में छह पॉइंट पाँच तीन इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही seven hundred twenty by sixteen hundred मिलता है। Screen to body ratio Narzo thirty A में इक्यासी दशमलव सात प्रतिशत जबकि Poco C three में इक्यासी दशमलव शून्य आठ प्रतिशत मिलता है। बात करें P P I density की तो Narzo thirty A में दो सौ सत्तर पिक्सेल प्रति इंच जबकि Poco C three में दो सौ उनहत्तर पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Narzo thirty A में तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, डेप्थ कैमरा और आखिर में ए आई लेंस देखने को मिलता है। और Poco C three की बात करें तो इसमें भी हमें तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, डेप्थ कैमरा और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Narzo thirty A में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Poco C three की बात करें तो उसमें सात डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Narzo thirty A में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि सात डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Poco C three में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें छह डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो Narzo thirty A में Mali G fifty two M C two जबकि Poco C three में पावर जी ई आठ तीन दो शून्य मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Narzo thirty A में MediaTek Helio G eighty five और Poco C three में MediaTek Helio G thirty five मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही तीन गीगाबाइट चार गीगाबाइट की रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही दो वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही बत्तीस गीगाबाइट चौंसठ गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Narzo thirty A में up to two hundred fifty six gigabytes जबकि Poco C three में up to five hundred twelve gigabytes है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we ten Q देखने को मिलती है। बैटरी Narzo thirty A में छह हज़ार एम ए एच जबकि Poco C three में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Narzo thirty A में दो कलर्स जबकि Poco C three में तीन कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Narzo thirty A में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि तीन गीगाबाइट रैम बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ आठ हज़ार दो सौ उनचास रुपीस, चार गीगाबाइट रैम चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज के साथ दस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें Poco C three की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि तीन गीगाबाइट रैम बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सात हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस, चार गीगाबाइट रैम चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज के साथ नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Realme Narzo thirty A में चार फ़ायदे और चार नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Xiaomi Poco C three की तो उसमें सात फ़ायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Narzo thirty A आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Poco C thirty one है, दूसरा Xiaomi Redmi nine Power है, तीसरा Realme C twenty five है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme Narzo twenty है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।